ओम नमः भगवते वासुदेवाय। आप सभी प्रिय मित्रों का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त क्या रहने वाला है और इक्यावन सालों के बाद चमत्कारिक योग का निर्माण दीपावली के दिन हो रहा है। ऐसे में अब की बार 4 नवंबर को दिवाली पूजन का शुभ मुहूर्त रहेगा। ऐसे में 2021 का यह दिवाली बहुत सारे लोगों के जीवन में खुशियां भर देगा, क्योंकि धन के देवता कुबेर महाराज और धन की देवी माता लक्ष्मी जी, भगवान गणेश जी आप लोगों के घर में विराजमान होने वाले हैं और आप लोगों की सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। इसलिए आप सभी भक्तों से हमारा अनुरोध है कि आप सच्ची श्रद्धा के साथ कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। माता रानी आपकी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगी। तो दोस्तों आइए जानते हैं हिंदू पंचांग के अनुसार 4 नवंबर दिवाली के समय लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त कौन सा है, आपको कौन से ऐसे कार्य हैं जो कि दिवाली के दौरान करने चाहिए और कौन से ऐसे कार्य हैं जो कि दिवाली के दौरान आपको नहीं करने चाहिए। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो दोस्तों उससे पहले जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। हिंदू पंचांग के अनुसार दिवाली का पर्व 4 नवंबर को कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाया जाएगा। दिवाली के दिन रिद्धि सिद्धि के दाता भगवान गणेश जी और मां लक्ष्मी के पूजन का विधान है। इसके साथ ही इस दिन धन के देवता कुबेर देव, मां सरस्वती और मां काली का भी पूजन किया जाता है। दिवाली पर लक्ष्मी गणेश जी का पूजन सबसे शुभ मुहूर्त जो है वो शाम के समय है, जिसका समय मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन उससे पहले आपको बताना दूं कि आप किस प्रकार से लक्ष्मी पूजन कर सकते हैं। दिवाली के दिन गणेश जी और लक्ष्मी के पूजन के लिए सबसे पहले एक चौकी पर लाल रंग का आसन बिछा लें और गणेश जी लक्ष्मी जी की प्रतिमा को स्थापित कर दें। इसके साथ ही भगवान कुबेर देव, माँ सरस्वती और कलश स्थापना करें। इसके बाद आप मंत्र का उच्चारण करें। मंत्र का जाप करते हुए 3 बार गंगा जल छिड़क कर सभी स्थान को शुद्ध कर दें। पूजा का संकल्प लेते हुए भगवान गणेश जी और कलश की पूजा करें। हाथ में फूल लेकर गणेश जी का ध्यान करें और उनके बीज मंत्र का ओम गण गणपते नमः का मंत्र का आप जाप करें। इस मंत्र को आप कम से कम जितना ज़्यादा हो सके यथाशक्ति आप बोलें। इसके बाद आप उन्हें सिंदूर का तिलक करें, दुर्वा चढ़ाएं। इसके बाद कलश पूजन के बाद कलश पर मोली बांधें, उसमें गंगा जल भरकर आम के पत्तों पर और नारियल रखें। कलश को जनेऊ, फल फूल, रोली, अक्षत चढ़ाकर गोबर से गोरा को बनाकर उनको सिंदूर चढ़ाएं। इसके बाद मां लक्ष्मी को रोली से तिलक करते हुए उन्हें धूप दीप का वस्त्र और वस्त्र चढ़ाएं। मां लक्ष्मी का पूजन उनके बीज मंत्रों को करते हुए आप कर सकते हैं। तो दोस्तों अब की बार दिवाली पर लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त वह शाम के छः बजकर दस मिनट से प्रारंभ होकर रात्रि के आठ बजे तक रहेगा। तो आप इस बीच माता लक्ष्मी की पूजन कर सकते हैं। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।